आज हम इस ई व्याख्यान के माध्यम से खिलजी वंश के पतन के कारणों के बारे में अध्ययन करेंगे। जलालुद्दीन खिलजी वंश के राज्य का संस्थापक था। अलाउद्दीन खिलजी ने उस वंश के राज्य का विस्तार किया, उसकी सैनिक शक्ति को प्रबल बनाया, भयंकर मंगोल आक्रमणों से उसकी सुरक्षा की तथा सैनिक और असैनिक शासन में विविध परिवर्तन किए। यदि अलाउद्दीन की उत्तर और दक्षिण भारत की विजय अद्वितीय थी तो उसकी राजस्व व्यवस्था मुख्यतः लगान व्यवस्था और बाजार व्यवस्था प्रशासकीय क्षेत्र में नवीन अन्वेषण ही नहीं अपितु आश्चर्यजनक रूप से सफल भी रही। अलाउद्दीन प्रत्येक दृष्टि से सफल शासक ही सिद्ध नहीं हुआ था, अपितु उसने दिल्ली सल्तनत को शक्ति और निरंकुशता की पराकाष्ठा पर पहुंचा दिया था। इस कारण से उसकी मृत्यु के पश्चात चार वर्षों में ही खिलजी वंश का पतन होना भी एक अस्वाभाविक घटना रही। विभिन्न व्यक्तियों और परिस्थितियों ने खिलजी वंश के पतन में भाग लिया, जिनमें से खिलजी वंश के कुछ जो मुख्य कारण हैं वो इस प्रकार से हैं जिनका हम अध्ययन करेंगे। पहला जो कारण है वो आता है उत्तराधिकार नियम का अभाव। तुर्क सुल्तानों में उत्तराधिकार का कोई मान्य नियम नहीं था। इस कारण सिंहासन पर अधिकार का निर्णय सर्वदा तलवार की शक्ति के आधार पर हुआ। संपूर्ण दिल्ली सल्तनत के समय में राजवंशों में परिवर्तन इसी आधार पर होते रहे। स्वयं जलालुद्दीन खिलजी और अलाउद्दीन खिलजी ने सिंहासन को इसी आधार पर प्राप्त किया था। मलिक काफूर, खुसरो शाह और गयासुद्दीन तुगलक ने भी सिंहासन को प्राप्त करने के लिए तलवार का ही सहारा लिया। जो परास्त हो गया उसका सिंहासन पर अधिकार नहीं रहा और जो विजयी हुआ उसने सिंहासन प्राप्त कर लिया। अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु के पश्चात सिंहासन के लिए मलिक काफूर, मुबारक शाह, खुसरो शाह और गयासुद्दीन तुगलक ने संघर्ष किया, जिसमें अंततः गयासुद्दीन तुगलक विजयी हुआ और उसने एक नवीन राजवंश के शासन को दिल्ली में स्थापित किया। दूसरा जो मुख्य कारण है वो आता है खिलजी सुल्तान सुल्तानों द्वारा अपने शासन के पक्ष में विस्तृत आधार का निर्माण नहीं करना।
खिलजी सुल्तानों में से कोई भी लोकप्रिय नहीं हुआ। प्रजा की सहानुभूति प्राप्त करना तो उनका लक्ष्य था ही नहीं और संभवतया उससे विशेष लाभ भी प्राप्त नहीं होता। परंतु जलालुद्दीन खिलजी के अतिरिक्त किसी अन्य सुल्तान ने सरदारों की वफादारी तक प्राप्त करने का प्रयत्न नहीं किया। जलालुद्दीन ने अपनी अत्यधिक उदारता से दुर्बल शासक होने का परिचय दिया। अलाउद्दीन खिलजी ने सरदारों की शक्ति का विनाश करके रखा और कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने अपने विलासपूर्ण जीवन में सरदारों में अपने सम्मान को ही खो दिया। एक अयोग्य शासक की उपस्थिति में यदि कोई राजवंश की सुरक्षा कर सकता था तो वह हो सकता था राजवंश के प्रति वफादार सरदारों का दल। परंतु जहाँ जलालुद्दीन का सरदारों की वफादारी प्राप्त करने का प्रयत्न असफल हुआ, अलाउद्दीन खिलजी और मुबारक खिलजी ने ऐसा प्रयत्न ही नहीं किया। इसी कारण से मलिक काफूर सरलता से गद्दी पर अधिकार कर सका और इसी कारण खुसरो मुबारक खिलजी की हत्या करने में सफल हुआ, जिसके कारण खिलजी वंश का शासन समाप्त हो गया। पतन के कारणों में तीसरा जो मुख्य कारण आता है वह है खिलजी सुल्तानों का उत्तरदायित्व। जलालुद्दीन खिलजी सुल्तान की प्रतिष्ठा को स्थापित करने में असफल हुआ था। अलाउद्दीन ने शासन में आतंक और निरंकुशता की नीति को अपनाया। अलाउद्दीन की सभी सैनिक और असैनिक सफलताओं का मूल कारण उसकी सैनिक शक्ति थी। उसकी सरदारों के विद्रोहों को समाप्त करने की नीति, उसकी राजस्व व्यवस्था, उसकी बाजार व्यवस्था आदि उसकी शक्ति के भय और आतंक के कारण सफल थे। उसकी नीतियों में स्थायित्व के गुणों का अभाव था। इसी कारण अलाउद्दीन की मृत्यु होते ही शासन का संपूर्ण ढांचा तहस नहस हो गया। इसके अतिरिक्त मुबारक खिलजी एक अयोग्य और विलासप्रिय शासक सिद्ध हुआ। मध्य युग में शासक की योग्यता ही उसके और उसके राजवंश के शासन को सुरक्षित रख सकती थी। मुबारक खिलजी की अयोग्यता निसंदेह खिलजी वंश के पतन का सबसे बड़ा कारण रही। इस प्रकार अपने अपने तरीके से प्रत्येक खिलजी सुल्तान अपने वंश के पतन के लिए उत्तरदायी हुआ। चौथा जो मुख्य कारण आता है वो है सैनिक शक्ति का पतन। अलाउद्दीन खिलजी ने केंद्र पर एक स्थायी और शक्तिशाली सेना का निर्माण किया था, परंतु उसकी मृत्यु के पश्चात उसके किसी भी उत्तराधिकारी ने सेना की व्यवस्था का ध्यान नहीं रखा अथवा जानबूझकर उसकी शक्ति को दुर्बल हो जाने दिया, जिससे वह सिंहासन के लिए होने वाले संघर्षों में हस्तक्षेप करने के योग्य ही न रहे।
कारण कुछ भी रहा हो, परंतु इसमें संदेह नहीं कि अलाउद्दीन की मृत्यु के साथ ही उसकी सेना की शक्ति भी नष्ट हो गई। अन्यथा गयासुद्दीन तुगलक सरलता से खुसरो शाह का विरोध करने का साहस न करता और यदि करता भी तो सफल नहीं हो पाता, क्योंकि खुसरो शाह की अधीनता में दिल्ली की सेना थी। पांचवा जो मुख्य कारण आता है खिलजी वंश के शासकों के पतन का, वह है गयासुद्दीन तुगलक की सैनिक योग्यता। गाजी तुगलक खुसरो शाह को परास्त करने के पश्चात गयासुद्दीन तुगलक के नाम से दिल्ली का सुल्तान बना, जो निसंदेह एक योग्य सैनिक और सेनापति था। उसकी सैनिक प्रतिभा के कारण ही उसे उत्तर पश्चिमी सीमा का रक्षक नियुक्त किया गया था। मंगोल आक्रमणों की आशंकाओं के कारण गुलाम वंश के शासकों के समय से ही यह परंपरा थी कि उत्तर पश्चिमी सीमा का रक्षक राज्य के एक योग्य सेनापति को ही नियुक्त किया जाता था। गाजी तुगलक ने सुल्तान बनने के पश्चात सैनिक संगठन को दृढ़ किया और इस कार्य के लिए अलाउद्दीन की नीतियों को अपनाया। उसके समय में दिल्ली सुल्तान की सेना पुनः अजय अजय बन गई, जिसने दिल्ली सल्तनत का विस्तार भी किया। इस कारण युद्ध में खुसरो शाह का मुकाबला राज्य के एक योग्य सेनापति से हुआ था, जिसके कारण साहस और बहादुरी प्रदर्शित करते हुए भी उसकी पराजय हुई तथा गाजी तुगलक दिल्ली के सिंहासन पर अधिकार कर सका। इस प्रकार से विभिन्न परिस्थितियों और व्यक्तियों ने खिलजी वंश के पतन में भाग लिया। इसमें मूल दोष खलजी शासकों और उनमें भी मुबारक खिलजी का रहा। खिलजी शासकों ने रक्तपात के द्वारा ही दिल्ली के सिंहासन को प्राप्त किया था और अंत में रक्तपात के द्वारा ही उनके वंश का पतन और विनाश हुआ। तो इन पाँच मुख्य कारणों के माध्यम से हमने आज खिलजी वंश के शासकों के पतन के जो मुख्य कारण थे उनका अध्ययन किया। धन्यवाद।